Teketeke movie की स्टार्टिंग सीन में जापान के नागोया में हिरोमी नाम की एक ऑफिस वर्कर रात में ट्रेन से अपने घर जा रही थी। उसी ट्रेन में कुछ बच्चे बैग के साथ खेलते हुए Teketeke के बारे में कुछ बातें कर रहे थे और बोल रहे थे कि वो वापस आ गई है, जो लोगों को आधा काट कर मार रही है। तभी खेलते खेलते उनका एक बैग हिरोमी को लगता है, जिस पर हिरोमी बैग रिटर्न करके Teketeke के बारे में बात करने से मना करती है। उसके बाद वो एक रेलवे स्टेशन पर उतरकर और वहाँ के एक ओवरपास से जाती है, लेकिन तभी हिरोमी अपनी ओर एक हवा का झोंका आते हुए महसूस करती है। इसके साथ ही वो एक अजीब आवाजें भी सुनती है और हिरोमी का कोई पीछा कर रहा होता है। उसके बाद वो डरकर वहां से भागने लगती है और छुपने के लिए एक जगह ढूंढती है और वो वहीं पास वाले घर के अंदर से कुछ बच्चों को Teketeke नाम वाली चुड़ैल के बारे में बहस करते हुए सुनती है। उसके बाद वो जैसे ही सड़क पर अपने कदम को रखती है, वैसे ही वहां पर एक बार फिर से तेज हवा का झोंका आता है और कोई चीज उसे कमर से आधा काट कर अलग कर देता है, जिससे उसके मौके पर ही मौत हो जाती है। असल में ये काम Teketeke चुड़ैल ही करी थी। और यहाँ से सीन स्विच होता है और हम देख पाते हैं एक स्कूल की तरफ, जहाँ पर हम दो स्कूल गर्ल्स काना और अयाका को बात करते हुए देखते हैं। तभी अयाका की नजर एक स्कूल के लड़के पर पड़ती है, इसीलिए वो अपनी फ्रेंड काना से कहती है कि अगर तुम उत्सुमी को मेरे साथ डेट पर चलने के लिए मना लेती हो तो मैं तुम्हें नेक्स्ट वीक लंच करवाऊंगी। जिसके बाद काना फौरन उत्सुमी के पास जाती है और उसे अयाका के साथ डेट पर चलने के लिए पूछती है। उत्सुमी अयाका को बिना जाने बगैर उसके साथ डेट पर चलने के लिए मान जाता है, क्योंकि वो काना को पहले से ही जानता था। उसके बाद काना अयाका को बताती है कि उत्सुमी ने तुम्हारे साथ डेट पर जाने के लिए मान गया है, जिसे अयाका सुनकर काफी एक्साइटेड होती है। अगले सीन में हम काना को उसके घर की ओर जाते हुए देखते हैं और काना के घर में उसकी माँ होती है और काना की कजन उससे मिलने के लिए आई थी, जिसका नाम रिनी था। दोनों आपस में गप्पे लड़ाती है। रिनी अपने न्यू बॉयफ्रेंड का फोटो दिखाती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद काना उसे अपने रूम से बाहर निकाल देती है, क्योंकि उसे किसी के साथ अपना रूम शेयर करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। अगले सीन में हम स्कूल में अयाका और काना को एक साथ बात करते हुए देखते हैं। अयाका अपने डेट के बारे में बात करती है कि उत्सुमी सिर्फ काना के बारे में बात कर रहा था, क्योंकि उन लोगों के पास इसके अलावा कोई और टॉपिक नहीं था। इसके साथ ही वो बताती है कि उत्सुमी आज मेरे साथ घर चलने के लिए साथ में कहा है और यहाँ पर अयाका नर्वस दिखाई देती है, इसीलिए वो काना को अपने साथ चलने के लिए मना लेती है। उसके बाद वो घर जाने से पहले वो तीनों एक कैफे में बैठे थे, जहां पर उत्सुमी अपना नया फोन दिखाते हुए उन दोनों को हिरोमी की मर्डर की न्यूज दिखाता है और बताता है कि हिरोमी को Teketeke नाम की चुड़ैल ने ही मारा होगा। और यहाँ पर काना को Teketeke चुड़ैल के बारे में कुछ भी नहीं पता था, इसीलिए वो Teketeke के बारे में बताते हुए कहता है कि वो एक भूत है जिसकी लोअर बॉडी नहीं है, यानी कि कमर से निचला भाग नहीं है। अगर तुम कभी भी ओवरपास से जाओगी तो तुम्हें Teketeke चुड़ैल की आवाजें सुनाई देगी और वो तुम्हारी ओर आते हुए तुम्हें महसूस होगी, और अगर तुमने गलती से भी पीछे मुड़कर देख लिया तो वो तुम्हें बीच से ही काट देगी। जिस पर अयाका काना से कहती है कि अगर तुम उससे किसी तरह से बच जाती हो तो वो चुड़ैल तुम्हें तीन दिन के अंदर किसी तरह से भी मार डालेगी। ये सारी बातें वो लोग किसी लोगों से सुनी थी।
उसके बाद अयाका वॉशरूम बोलकर वहां से चली जाती है। तब काना उत्सुमी से अयाका के बारे में पूछती है कि तुम्हें अयाका कैसी लगी, जिस पर उत्सुमी बोलता है कि मैं उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता और मैं बस तुम्हारे कहने पर ही उसके साथ डेट पर गया क्योंकि हम सभी एक ही ग्रेड में हैं। और ये सारी बातों को अयाका पीछे से सुन लेती है, जिसके बाद उत्सुमी वहां से अपने घर के लिए निकल जाता है और वो दोनों भी साथ में अपने अपने घर जाने लगती है। उसके बाद अयाका काना से पूछती है कि तुम उत्सुमी के बारे में क्या सोचती हो, जिस पर वो बताती कि मुझे उत्सुमी को लेकर कोई फीलिंग नहीं है, मैं बस तुम्हारे कहने पर यहाँ आई थी। इस पर अयाका गुस्से में काना से कहती है कि तुम हमेशा मुझे नीचा दिखाती हो, क्या तुम्हें लगता है कि मैं स्टूपिड हूँ? ये सब बोल के उसे ओवरपास वाले रास्ते से जाने को कहती है और काना को उसकी ये सारी बातों से काफी हर्ट होता है। जिसके बाद हम अयाका को देखते हैं जो ओवरपास से जाते हुए सोचती है कि मुझे काना से ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। तभी अचानक से तेज हवा का झोंका चलता है और अजीब अजीब आवाजें आने लगती है और अयाका जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है तो वहाँ पर Teketeke चुड़ैल होती है। उसके बाद अयाका वहाँ से भागने लगती है, मगर वो पैर के फंसने से नीचे गिर जाती है और Teketeke उसके पास तेजी से आकर उसकी बॉडी को दो हिस्से में काट कर उसे मार डालती है। अगले सीन में हम फिर से स्कूल को देखते हैं जहां पर काना अपने फ्रेंड की न्यूज को सुनकर काफी सदमे में थी। तभी एक टीचर आकर उसे संभालती है और पुलिस स्टेटमेंट के लिए एक रूम में ले जाती है, क्योंकि लास्ट टाइम काना ही अयाका के साथ थी। लेकिन काना पुलिस को अयाका के साथ हुई लड़ाई को नहीं बताती, वो सिर्फ बताती कि हम बस मिले थे, उसके बाद हम लोग अपने अपने घर चले गए। अब काना कल रात में हुई सारी बातों को याद करने लगती है कि वो कैसे उसके साथ ना जाकर दूसरे रास्ते से घर गई। उसके बाद काना अपने घर आ जाती है, जहाँ पर वो टीवी में हिरोमी की मर्डर केस के न्यूज को सुनती है और उसमें बताया जा रहा था कि हिरोमी के बॉयफ्रेंड को मर्डर के जुर्म में पुलिस ने उसे अरेस्ट किया है। लेकिन हिरोमी के बॉयफ्रेंड के स्टेटमेंट में बताया जा रहा था कि उसका इस मर्डर में कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं था, बल्कि उसने बिना लोअर वाली कटी लड़की को देखा था। तभी तेज हवा का झोंका चलकर काना के घर का दरवाजा खुल जाता है, जिससे वो काफी ज्यादा डर जाती है। लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं होता, बल्कि उसकी मॉम आती है और काना के बगल में बैठ जाती है। उसके बाद हम काना को एक बस स्टॉप पर देखते हैं और वो केवल बैठकर अपने फ्रेंड के बारे में सोच रही थी। तभी वहाँ से कुछ बच्चे निकलते हैं जो Teketeke के बारे में ही बात कर रहे थे। जब काना स्कूल से अपने घर जा रही थी तब वहाँ पर उसे उत्सुमी मिलता है, जिस पर वो उत्सुमी से बोलती है कि मैंने ये पुलिस को नहीं बताया कि कल रात मेरी अयाका के साथ लड़ाई हुई थी। जिसके बाद उत्सुमी काना का मूड सही करने के लिए उसे एक पहाड़ी के पास ले जाता है। उसके बाद उत्सुमी काना को बताता है कि जब मैं अयाका के साथ डेट पर गया था तब मुझे अयाका ने बताया था कि तुम दोनों एक बेस्ट फ्रेंड हो और अगर तुम दोनों के बीच में कभी भी लड़ाई होती है तो अगले दिन तुम दोनों सब कुछ भुलाकर एक अच्छे फ्रेंड बन जाते थे। ये सुनकर काना स्माइल करती है, लेकिन अगले ही पल अयाका को याद करके रोने लगती है। उसके बाद उत्सुमी काना को ड्रॉप कर देता है, जहां से वो रोजाना अपने घर जाती थी। जाने से पहले काना हिरोमी के मर्डर केस के बारे में उत्सुमी से बात करती है और बताती है कि उसके बॉयफ्रेंड ने आधी कटी लड़की को देखा था, जिस पर उत्सुमी बोलता है कि Teketeke सिर्फ कहानियों में अच्छी लगती है, रियलिटी में नहीं। उसका बॉयफ्रेंड बस बचने के लिए बोल रहा होगा और उत्सुमी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता।
जिसके बाद काना वहां से चली जाती है। अगले सीन में काना उसी ओवरपास के पास खड़ी होती है और काफी अंधेरा भी हो चुका था और काना अपने फ्रेंड को ट्रिब्यूट करने के लिए फ्लावर लेकर उसी ओवरपास के पास जाती है और वो अपने फ्रेंड को याद करके ट्रिब्यूट करती है। और दूसरी ओर हम देखते हैं कि उत्सुमी को कुछ ठीक नहीं लगता, इसलिए वो अपने साइकिल को वापस लेकर काना को देखने के लिए चला जाता है। जिसके बाद काना को वही हवा का झोंका महसूस होता है और वो डर कर अपनी आंखें बंद कर लेती है। जैसा कि उत्सुमी ने बताया था कि Teketeke को पीछे मुड़कर कभी भी मत देखना। उसके बाद Teketeke चुड़ैल उसके पास में आती है, लेकिन वो उसे कुछ भी नहीं करती। जैसे ही Teketeke वहां से चली जाती है तो काना अपनी आंखों को खोलती है, लेकिन तभी पीछे से काना को अयाका की आवाज सुनाई देती है और वो गलती से पीछे मुड़कर देख लेती है, जहां पर वो Teketeke चुड़ैल होती है। काना उसे देखकर वहां से भागने लगती है और Teketeke काना के पीछे पड़ जाती है और तभी उत्सुमी भी वहां पर आ जाता है और काना उसके साइकिल में बैठकर उसे तेज भागने को कहती है क्योंकि Teketeke अभी भी उनके पीछे थी। लेकिन थोड़ी दूर आगे जाकर साइकिल अनबैलेंस होकर दोनों नीचे गिर जाते हैं और तब तक Teketeke उनका पीछा छोड़ देती है। अगले सीन में मुत्सुमी को हॉस्पिटल में देखते हैं, जो साइकिल से गिरने की वजह से उसका पैर फ्रैक्चर हो गया था। काना हॉस्पिटल में जाकर उत्सुमी से सॉरी बोलती है, जिसके बाद काना एक लाइब्रेरी में जाती है और वहां पर एक हिस्ट्री बुक में Teketeke के बारे में पढ़ने लगती है। लेकिन तभी वहां पर रिनी आ जाती है और वो काना को बताती है कि वो Teketeke के ऊपर रिसर्च कर रही है। उसके बाद काना रिनी से Teketeke के बारे में पूछती है, जिस पर रिनी Teketeke के बारे में वही बातें बताती है जो उत्सुमी और आयाका ने कहा था। उसके बाद काना उसे और भी डिटेल में पूछती है, जिस पर रिनी बताती है कि विश्व युद्ध के बाद ये सबसे मोस्ट पॉपुलर घोस्ट स्टोरी थी। एक लेडी ने ककोगुआ में सुसाइड किया था और तब से ही ये सब शुरू हुआ। उसके बाद रिनी बोलती है कि मैं ककोगुआ के प्रोफेसर से मिलने के लिए जा रही हूँ और वो सुसाइड केस के बारे में उनसे बातें करेगी। और रिनी बस जा ही रही होती है कि काना उससे बताती है कि उसने Teketeke को देखा है और अगले दिन उसे देखे हुए पूरे तीन दिन हो जाएंगे, यानी कि काना के पास एक ही दिन बचा हुआ है। इसीलिए रिनी काना को अपने साथ ककोगुआ ले जाती है। उसके बाद वो दोनों वहाँ के एक प्रोफेसर से मिलती है और वो उन दोनों को बताते हैं कि साठ साल पहले एक लड़की ने एक ओवरपास से कूदकर आत्महत्या कर लिया था, जिससे उसकी लोअर बॉडी कटकर अलग हो गई थी और तब से लेकर आज तक लोअर बॉडी भूत का ह्यूमर पूरे दुनिया में फैलने लगा। उसके बाद काना प्रोफेसर से उसके सुसाइड करने का कारण पूछती है, पर प्रोफेसर के पास इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। वो बताते हैं कि उसके साथ कोई क्राइम हुआ होगा, तभी उसने ये कदम उठाई होगी। तभी हम काना को एक डायरी में मिकासा चो की जगह माइका चो लिखते हुए देखते हैं, जहां उस लड़की का पहले घर हुआ करता था। उसके बाद काना उस लड़की का घर का पता पूछती है, जहां उसके घर के सदस्य रहते होंगे। उसके बाद प्रोफेसर अपने असिस्टेंट टेकेडा को उनके साथ उस जगह पर जाने के लिए बोलता है ताकि वो उन दोनों को उस जगह पर सही सलामत ले जाए। उसके बाद प्रोफेसर एक रिसर्च के बारे में बताते हैं कि उस Teketeke चुड़ैल को लाल रंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर वो अपने पास रखी लाल कलर की कोई भी चीज को फेंक दे तो वो उस चुड़ैल से बच सकते हैं। लेकिन इस बात पर प्रोफेसर को ज्यादा भरोसा नहीं था, उसके बाद उन दोनों को टैकेडा के साथ उस लड़की के घर पर देखते हैं जो कि उस घर में एक बूढ़ी माता थी। ओल्ड लेडी की माँ उस लड़की की बहन थी और वो उसे बताती कि हर साल कोई ना कोई कासिमा के बारे में पूछने के लिए आता रहता है और कासिमा उसी Teketeke का नाम था। और वो बताती कि उस टाइम बस मैं छह साल की थी और उसने 19 साल की उम्र में सुसाइड किया और वो एक खूबसूरत नर्स थी। उसके बाद रिनी पूछती है कि क्या ये सच है कि कासिमा लाल कलर से काफी नफरत करती थी। इस पर उसकी बहन बताती कि लाल कलर उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वो लाल कलर वाली सारी चीजों को घर से बाहर फेंक देती थी। उसके बाद उसकी बहन कासिमा की सुसाइड करने का कारण बताती है कि जब अमेरिकन आर्मी के लोग घर लौट रहे थे तब उनकी नजर खूबसूरत कासिमा पर पड़ी और सारे लोग उनके साथ रेप किए और उसके बॉडी से ब्लड आने लगा, जिसे देखकर वो ट्रॉमा में चली गई और यही लाल कलर नापसंद करने का उसका कारण था। और फिर एक दिन ऐसे ही परेशान होकर उसने सुसाइड कर लिया। उसके बाद उन दोनों को सारे सवालों का जवाब मिल जाता है और वो दोनों वहां से जाने लगते हैं। उसके बाद वो टैकेडा को ड्रॉप करके अपने घर वापस जाने लगते हैं। उसके बाद टैकेडा उन दोनों के पास आकर Teketeke के बारे में बताता है कि जब मैं स्कूल में था तब उसने किसी लोगों से सुना था Teketeke की डेथ के बाद उस जगह पर उसका एक मेमोरियल था, यानी कि उसका एक स्मारक बनाया गया था जहां उसकी बहन रोजाना फूल और खाना लेकर जाती थी। और जब उसकी डेथ हुई थी तब उसका मेमोरियल भी वहां से गिर गया था और यही कारण था कि Teketeke सब लोगों को मार रही है। उसके बाद टैकेडा फिर से उन लोगों से कहता है कि अगर उसके मेमोरियल को फिर से उसकी सही जगह पर रखा जाए तो शायद सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद वो दोनों वहां फिर से जाती है जहां उसका मेमोरियल स्थापित किया गया था। उसके बाद काना अपने डायरी को निकालकर उसके बाद डायरी में लिखा गया एड्रेस को गाड़ी की लोकेशन में डालती है। उसके बाद रिनी काना को बताती है कि मैं जब रिसर्च के लिए ओवरपास पर गई तब मैंने भी Teketeke को देख लिया था। अब उन दोनों के पास मात्र दो घंटे का टाइम ही बचा हुआ था। उसके बाद Teketeke उन्हें मार डालेगी। आगे हम देख पाते हैं कि वो एक लोकेशन पर पहुंच जाती है लेकिन वहां पर कुछ भी नहीं होता और अब उनके पास मात्र एक घंटे का समय बचा हुआ था। इसीलिए वो टैकेडा को कॉल करके Teketeke के एड्रेस के बारे में पूछती है। उसके बाद टैकेडा फौरन प्रोफेसर के ऑफिस में जाता है जहां पर वो मैप में एड्रेस चेक करता है और वो उन्हें नाम बताता है। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि काना ने अपने डायरी में गलत एड्रेस लिख लिया था और असली लोकेशन उन लोगों से आठ किलोमीटर दूर थी। उसके बाद टैकेडा उन दोनों को कॉल पर लोकेशन बताता है क्योंकि वो बिना परमिशन के प्रोफेसर के ऑफिस में था। लेकिन तभी रिनी काफी कंफ्यूज हो जाती है। लेकिन टैकेडा कैसे भी करके उन दोनों को फोन में बताता है कि वो राइट टर्न लेकर आगे जाए। उसके बाद काफी ढूंढने के बाद उन दोनों को वो मेमोरियल मिल जाता है जहां पर कासिमा लिखा हुआ था। तभी हम वहां पर तेजी से Teketeke को आते हुए देखते हैं और वो दोनों उस मेमोरियल को सीधा करने लगती है। उस मेमोरियल को सीधा करने के बाद Teketeke उन दोनों पर हमला नहीं करती। अब वो दोनों आराम से कार में बैठ जाते हैं। तभी वो दोनों कार के पीछे Teketeke को देखती है और डर कर कार से भागने लगती है और Teketeke उन दोनों का पीछा करने लगती है। और तभी काना कार में रखी सारे रेड चीजों को बाहर फेंकने लगती है, लेकिन उसकी कार ही लाल कलर की थी और वो अचानक कार का ब्रेक लगा देती है जिससे Teketeke कार से तेजी से जा टकराती है।
और उसके बाद वो दोनों कार से उतरकर भागने लगती है। इसके बाद इन लोगों के पास जितने भी रेड चीजें थे वो फेंकने लगते हैं, लेकिन Teketeke उन दोनों का अभी भी पीछा कर रही थी और तभी वो दोनों जंगल में बिछड़ जाते हैं और काना के पास Teketeke आ जाती है, जिसे काना देखकर बुरी तरीके से डर जाती है। और तभी काना के पास किसी का कॉल आने लगता है और वो जैसे ही अपने फोन को निकालती है तो वो देखती है कि उसके फोन का चेन रेड कलर का है। अब जैसे ही Teketeke उस पर हमला करने वाली होती है तभी काना फोन को फेंक देती है और Teketeke वहां से गायब हो जाती है। उसके बाद वो दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगते हैं और एक दूसरे को जिंदा देखकर काफी खुश होते हैं। रिनी काना के पास आ रही थी, लेकिन एक कांटे वाले झाड़ी से निकलते समय उसके सर पर कांटे लग जाते हैं, जिसके वजह से उसके सर से ब्लड निकलने लगता है। अब यहाँ पर ब्लड का कलर लाल है तो Teketeke वहाँ पर तेजी से आकर काना के सामने रिनी के बॉडी को दो टुकड़े करके रिनी को मार देती है। उसके बाद हम काना के घर के बाहर कुछ बच्चों को Teketeke के बारे में बात करते हुए देखते हैं, जो बोल रहे थे कि यहाँ पर एक पागल लड़की रहती है जो रेड कलर की चीजों को घर से बाहर फेंकती है। वहीं हम Teketeke को घर से गुजरते हुए देखते हैं, यानी कि वो अभी भी काना को मारने की फिराक में है। अगले सीन में हम एक साल बाद देखते हैं जहाँ पर टेकेडा काना के घर मिलने के लिए आता है और उसकी मॉम बताती है कि वो हमेशा अपने रूम में रहती है, जिसके बाद टेकेडा उससे मिलने के लिए उसके रूम में जाता है और काना के लिए कुछ स्वीट्स लाया था, क्योंकि अब वो प्रोफेसर बन गया था। उसके बाद काना उन स्वीट्स के बॉक्स को देखती है, जिसे काना देखकर डरने लगती है क्योंकि वो बॉक्स लाल रंग का था। और इसी के साथ ही ये मूवी यहीं पर समाप्त हो जाती है।